ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं निशा नैयर। अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रदेश में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए दुर्ग, कोरबा, बस्तर और बिलासपुर जिलों में भी आज से लागू हुआ पूर्ण लॉकडाउन। प्रदेश में गोधन न्याय योजना के तहत गोबर विक्रेताओं को पांच अगस्त को मिलेगा पहला भुगतान। राज्य के तीन नगर पालिक निगम और एक नगर पालिका के चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू और आज राष्ट्रीय प्रसारण दिवस है। आज ही के दिन 1927 में मुंबई से देश का पहला रेडियो प्रसारण शुरू हुआ था। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए दुर्ग, कोरबा, बस्तर और बिलासपुर जिलों में भी आज से पूर्ण लॉकडाउन लागू कर दिया गया है। वहीं राजनांदगांव शहर और बालोद जिले के नगरीय क्षेत्रों में आज मध्य रात्रि से उनतीस जुलाई की मध्य रात्रि तक पूर्ण लॉकडाउन किया जाएगा। दुर्ग जिले के नगरीय निकाय क्षेत्रों और दस ग्राम पंचायतों में आज से उनतीस जुलाई तक लॉकडाउन लागू हो गया है। जिला और पुलिस प्रशासन द्वारा दुर्ग शहर में फ्लैग मार्च निकाला गया। इस दौरान ध्वनि विस्तारक यंत्रों के जरिए लोगों से घरों में ही रहने और लॉकडाउन के नियमों का पालन करने की अपील की गई। भिलाई नगर में भी फ्लैग मार्च विभिन्न मार्गों से होकर गुजरा। नगर निगम प्रशासन ने लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर एक मिठाई गोदाम को सील करने के साथ ही लड्डू हाउस के संचालक से पच्चीस हजार रूपये का जुर्माना वसूला है। इसके अलावा लॉकडाउन के उल्लंघन के मामले में एक सौ छियालीस लोगों के खिलाफ कार्रवाई की गई। वहीं राजनांदगांव में लॉकडाउन से पहले पुलिस प्रशासन द्वारा लोगों से कोरोना संक्रमण के नियंत्रण के लिए नियमों का कड़ाई से पालन करने की अपील की जा रही है। पोस्ट ऑफिस चौक के पास आज पुलिस ने लोगों को अपने घरों में ही रहने की समझाइश देने के साथ ही अनावश्यक बाहर निकलने पर कड़ी कार्रवाई किए जाने की चेतावनी भी दी। यहां एक जिले से दूसरे जिले में जाने के लिए लोगों को ई पास की जरूरत पड़ेगी। उधर बिलासपुर शहर में भी लॉकडाउन का सख्ती से पालन कराने के लिए पुलिस ने मोर्चा संभाल लिया है। इस दौरान सड़कों पर बेवजह घूमने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई शुरू कर दी गई है और उनसे कड़ाई से पूछताछ की जा रही है। प्रशासन द्वारा लोगों को कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए अपने अपने घरों में रहने की अपील की गई है। यहां दोपहर बारह बजे के बाद केवल पेट्रोल पंप और मेडिकल स्टोर्स ही खुले रहेंगे। बस्तर जिले के नगरीय निकाय क्षेत्रों में भी आज से तीस जुलाई की मध्यरात्रि तक लॉकडाउन लागू कर दिया गया है। इस दौरान किराना, सब्जी, मेडिकल स्टोर और पेट्रोल पंप को छोड़कर अन्य दुकानें बंद रहेंगी। जिला कलेक्टर के आदेश के अनुसार लॉकडाउन के दौरान पेट्रोल पंप, किराना, सब्जी और फल दुकानों को सुबह छह से शाम पांच बजे तक खोलने की अनुमति रहेगी।
इसी तरह कोंडागांव जिले में विश्रामपुरी विकासखंड को छोड़कर 25 जुलाई से 31 जुलाई तक पूर्ण लॉकडाउन लागू किया जाएगा। इस दौरान सब्जी, फल की दुकानें सुबह से छह और शाम चार बजे तक खोली जा सकेंगी। साथ ही अंतर जिला और अंतर्राज्यीय आवागमन के लिए ई पास अनिवार्य होगा। दूसरी ओर जांजगीर चांपा जिले के सभी नगरीय निकाय क्षेत्रों में भी कल 24 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक लॉकडाउन लागू करने का आदेश जारी कर दिया गया है। इस बीच महासमुंद के नगरीय क्षेत्रों में 25 से 31 जुलाई की मध्य रात्रि तक पूर्ण लॉकडाउन रहेगा। केवल आवश्यक सेवाएं ही चालू रहेंगी। सब्जी और दूध दुकान खोलने के लिए सुबह छह से दस बजे तक का समय निर्धारित किया गया है। दूध की दुकानें शाम पांच से साढ़े छह बजे के बीच भी खोली जा सकेंगी। उधर बालोद जिले के नगरीय निकायों में भी आज मध्य रात्रि से उनतीस जुलाई तक लॉकडाउन किया जाएगा। इस दौरान किराना, दूध, सब्जी और फल दुकान सहित अन्य आवश्यक गतिविधियों को छूट दी गई है। प्रदेश में आज भी विभिन्न जिलों से कोरोना संक्रमित नए मरीज मिले हैं। कांकेर जिले में आज 20 नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पुष्टि हुई है। इनमें बीएसएफ के 12 जवान और आठ प्रवासी मजदूर शामिल हैं। वहीं जांजगीर चांपा जिले में आज 12 नए कोरोना पॉजीटिव मरीजों की पुष्टि हुई है। इनमें अकलतरा क्षेत्र के ग्राम मुरलीडीह से 10 और हसौद से दो मरीज शामिल हैं। कोरिया जिले में आज तीन कोरोना संक्रमित मरीज सामने आए हैं। इनमें बरबसपुर से दो और एक मरीज गोदरीपारा क्वारेंटाइन सेंटर का है। उधर कबीरधाम जिले में आज चौंतीस नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। इनमें पंडरिया से बत्तीस और कवर्धा से एक मरीज शामिल है। इधर महासमुंद जिले में भी तीन नए कोरोना पॉजीटिव मरीज मिले हैं। वहीं दुर्ग जिले में बारह नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पुष्टि की गई है, जिनमें स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़े दो लोग भी शामिल हैं। इस बीच दुर्ग कलेक्टर ने बीएसएफ जवानों के लिए पोस्ट मैट्रिक छात्रावास में तैयार किए जा रहे आइसोलेशन सेंटर का आज निरीक्षण किया। उधर कोंडागांव जिले में भी दो नए कोरोना मरीज मिले हैं, जिनमें छुट्टी से लौटा एक जवान और सीआरपीएफ में पदस्थ एक जवान शामिल है। इसके अलावा बीजापुर जिले में मिले छह कोरोना पॉजीटिव मरीजों में सुरक्षा बलों के चार जवान और दो ग्रामीण शामिल हैं। इस बीच कोरोना संक्रमण को देखते हुए बिलासपुर केंद्रीय जेल से चालीस और बंदियों को पैरोल पर छोड़ा जाएगा। इन सभी बंदियों को इकतीस अगस्त तक पैरोल पर छोड़ा जा रहा है। कोरोना संक्रमण की स्थिति को देखते हुए इन बंदियों के पैरोल की अवधि और भी बढ़ाई जा सकती है। केंद्रीय जेल प्रशासन द्वारा पहले भी ढाई सौ बंदियों को पैरोल पर छोड़ा जा चुका है। अधिकारियों के मुताबिक बिलासपुर केंद्रीय जेल में क्षमता से अधिक बंदियों के होने के कारण सोशल डिस्टेंसिंग के पालन में दिक्कतें आ रही हैं। इसे देखते हुए ही जेल प्रशासन द्वारा चिन्हित बंदियों को पैरोल पर छोड़ने का निर्णय लिया गया है।
प्रदेश में गोधन न्याय योजना के तहत गोबर विक्रेताओं को पंद्रह दिन के भीतर गोबर खरीदी की राशि मिलेगी। मुख्यमंत्री ने आज अपने निवास कार्यालय में आयोजित वन विभाग की समीक्षा बैठक में अधिकारियों को इस संबंध में जरूरी निर्देश दिए। श्री बघेल ने कहा कि गोधन न्याय योजना की शुरूआत के साथ ही बीस जुलाई से गोबर खरीदी शुरू की गई है। इसके लिए पंद्रहवें दिन यानी पांच अगस्त को गोबर विक्रेताओं को राशि का भुगतान किया जाएगा। गोबर विक्रेताओं से खरीदे गए गोबर की राशि उनके खाते में सीधे जमा की जाएगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत बीपीएल श्रेणी के सभी राशन कार्डधारियों को जून माह में प्रति कार्ड एक किलो अरहर दाल निःशुल्क देने के निर्देश दिए हैं। बीपीएल श्रेणी के जो राशन कार्डधारी जून माह में अरहर दाल नहीं ले पाए हैं, वे शासकीय उचित मूल्य की दुकानों से जून माह की अरहर दाल जुलाई माह में निःशुल्क ले सकते हैं। खाद्य विभाग ने इस संबंध में सभी कलेक्टरों को निर्देश जारी कर दिए हैं। छत्तीसगढ़ में आगामी अगस्त माह से one nation one ration card योजना शुरू की जाएगी। इसके लिए राज्य में प्रचलित सभी राशन कार्डो के सभी सदस्यों का आधार उनके राशन कार्ड से लिंक किया जाना अनिवार्य है। खाद्य विभाग ने राज्य के सभी राशन कार्डधारी परिवारों को उनके राशन कार्ड में दर्ज परिवार के सभी सदस्यों के आधार कार्ड की फोटोकॉपी संबंधित शासकीय उचित मूल्य की दुकानों में तीस जुलाई तक जमा कराने की अपील की है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं। छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है CHHATTISGARH AIR NEWS. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार। अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग ने राज्य के तीन नगर पालिक निगम और एक नगर पालिका सहित छह नगर पंचायतों में पार्षद के आम निर्वाचन तथा नगर पंचायत मगरलोड के वार्ड क्रमांक ग्यारह में पार्षद के उपचुनाव को लेकर तैयारियां शुरू कर दी है। आयोग ने आम चुनाव और उपचुनाव के मद्देनजर एक जनवरी दो हजार बीस की संदर्भ तारीख के आधार पर फोटोयुक्त मतदाता सूची तैयार करने के संबंध में संबंधित जिलों के कलेक्टर और निर्वाचन अधिकारियों को विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए हैं। फोटोयुक्त मतदाता सूची तैयार करने की कार्यवाही दो चरणों में पूरी की जाएगी। मतदाता सूची का प्रारंभिक प्रकाशन नौ सितंबर को किया जाएगा। दावा आपत्तियां अट्ठारह सितंबर तक प्राप्त की जाएगी। मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन आगामी बारह अक्टूबर को होगा।
अधिकारियों ने बताया कि दुर्ग जिले के नगर पालिक निगम भिलाई और रिसाली तथा रायपुर जिले के नगर पालिक निगम बीरगांव में आम चुनाव होना है। इसी तरह कोरिया जिले की नगर पालिका परिषद शिवपुरचर्चा, सुकमा जिले की नगर पंचायत कोंटा, बीजापुर जिले की भैरमगढ़ और भोपालपट्टनम, कांकेर जिले की नरहरपुर, सूरजपुर जिले की प्रेमनगर तथा बेमेतरा जिले की नगर पंचायत मारो में भी पार्षदों का आम निर्वाचन होगा। इसके अलावा धमतरी जिले की नगर पंचायत मगरलोड के वार्ड क्रमांक ग्यारह में पार्षद के पद के लिए उपचुनाव कराया जाएगा। आज राष्ट्रीय प्रसारण दिवस है। आज ही के दिन 1927 में मुंबई से देश का पहला रेडियो प्रसारण शुरू हुआ था। इस अवसर पर केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने लोगों को अपनी शुभकामनाएं दी हैं। एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि रेडियो ही एक ऐसा माध्यम है जो देश के कोने कोने में लोगों को समाचार देने और उनका मनोरंजन करने का काम करता है। छत्तीसगढ़ राज्य ओपन स्कूल की परीक्षाएं इस वर्ष असाइनमेंट पद्धति से कराई जा रही है। जिन जिलों के परीक्षा केन्द्रों में निषेधाज्ञा नहीं है, वहां कल पहले दिन बाईस जुलाई को कक्षा बारहवीं के सत्रह हजार से अधिक विद्यार्थियों को असाइनमेंट कार्य का वितरण किया गया। विद्यार्थी असाइनमेंट प्राप्त करने के दो दिवस में अपना असाइनमेंट लिखकर परीक्षा केन्द्र में जमा करेंगे। उप सचिव ने बताया कि जिस क्षेत्र के परीक्षा केन्द्र में निषेधाज्ञा लागू हो जाती है, वहां असाइनमेंट वितरण और उत्तर पुस्तिका संग्रहण का कार्य निषेधाज्ञा समाप्त होने के बाद किया जाएगा। इसी तरह दसवीं कक्षा की परीक्षा के लिए पूर्व निर्धारित तिथि के अनुसार चार अगस्त से नौ अगस्त के मध्य असाइनमेंट कार्य का वितरण किया जाएगा। परीक्षार्थी जिस दिन असाइनमेंट प्राप्त करेंगे, उसे दो दिन के भीतर परीक्षा केन्द्र में जमा करना अनिवार्य होगा। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक और चंद्रशेखर आजाद की जयंती पर आज कृतज्ञ राष्ट्र उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दोनों महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी उनकी जयंती पर भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की है। श्री शाह ने अपने संदेश में कहा कि लोकमान्य तिलक ने भारत के स्वाधीनता संग्राम को एक नई दिशा दी। उन्होंने लोगों में आजादी की भावना जगाने के लिए स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है का नारा दिया। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी दोनों महान स्वाधीनता सेनानियों को अपनी श्रद्धांजलि दी है। इधर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने लोकमान्य तिलक और चंद्रशेखर आजाद की जयंती पर उनके संघर्ष और योगदान को याद करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। श्री बघेल ने कहा कि तिलक जी और आजाद जी ने अपना जीवन देश प्रेम के लिए समर्पित कर दिया और जीवन के अंतिम क्षण तक स्वाधीनता के लिए संघर्ष करते रहे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी स्वर्गीय बिसाहू दास महंत की पुण्यतिथि पर उनके चित्र पर माल्यार्पण कर उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित की। श्री बघेल ने अपने निवास कार्यालय में स्वर्गीय महंत को श्रद्धासुमन अर्पित किए। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि स्वर्गीय महंत का पूरा जीवन जनसेवा से जुड़ा रहा। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के साथ साथ सफल राजनेता के रूप में भी उनकी छवि रही है। वहीं लोकमान्य तिलक और चंद्रशेखर आजाद की जयंती तथा स्वर्गीय बिसाहूदास महंत की पुण्यतिथि पर रायपुर स्थित कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय राजीव भवन में श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। उधर जांजगीर चांपा में छत्तीसगढ़ विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने अपने पिता स्वर्गीय बिसाहूदास महंत को याद करते हुए उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। दंतेवाड़ा जिले के अरनपुर थाना क्षेत्र के ग्राम पोटाली धुरवापारा में माओवादियों ने बीती रात दो ग्रामीणों की धारदार हथियार से हत्या कर दी। इसके पहले माओवादियों ने ग्रामीणों के साथ मारपीट भी की। इस घटना में एक ग्रामीण की गंभीर रूप से घायल हो गया है। घटना के बाद से क्षेत्र में सुरक्षा बलों ने सर्चिंग तेज कर दी है। उधर बीजापुर जिले में आरक्षक की हत्या करने के आरोपी तीन माओवादियों को पुलिस ने जांगला क्षेत्र से गिरफ्तार किया है। अब पेश है मौसम का हाल। प्रदेश में आगामी 24 घंटों के दौरान कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं एक दो स्थानों पर बिजली गिरने और भारी वर्षा होने की चेतावनी भी दी गई है। सरगुजा संभाग और उससे लगे जिलों में कुछ स्थानों पर अति भारी वर्षा हो सकती है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक मानसून द्रोणिका बहराइच, गोरखपुर से होते हुए बंगाल की खाड़ी तक स्थित है। वहीं एक चक्रीय चक्रवाती घेरा बांग्लादेश और उससे लगा हुआ पश्चिम बंगाल के ऊपर विस्तारित है। इसका प्रभाव छत्तीसगढ़ में भी देखने को मिल रहा है। आज राजधानी रायपुर सहित कई स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा दर्ज की गई। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। छत्तीसगढ़ खाद्य आयोग के नवनियुक्त अध्यक्ष गुरप्रीत सिंह बाबरा ने खाद्य मंत्री की मौजूदगी में अपना पदभार ग्रहण किया। बीजापुर जिले के महादेव घाट स्थित क्वारेंटाइन सेंटर में सीआरपीएफ के एक जवान को सांप ने काट लिया। इस जवान को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। राजनांदगांव जिले के बागनदी थाना क्षेत्र के ग्राम चारभाटा में आकाशीय बिजली की चपेट में आने से एक युवक की मौत हो गई। महासमुंद जिले में आत्म योजना के तहत राज्य, जिला और विकासखंड स्तर के उन्नत कृषक पुरस्कार वर्ष दो हजार बीस इक्कीस के लिए इकतीस अगस्त तक आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। कबीरधाम जिले के बोड़ल विकासखंड के ग्राम कुरमुंदा में एक ही परिवार के आठ लोग जंगली मशरूम खाने से बीमार पड़ गए हैं। इन्हें इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बोड़ला में भर्ती कराया गया है। राजनांदगांव जिले के तहसील कार्यालय परिसर से एक निगरानीशुदा बदमाश हथकड़ी सहित फरार हो गया है, जिसकी तलाश पुलिस कर रही है। बेमेतरा जिले के नवागढ़ सीएमओ के खिलाफ सरकारी आवास में गैर कानूनी कार्य करने के आरोप में पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। बिलासपुर जिले के रतनपुर बेलगहना मार्ग पर पुलिस ने एक वाहन से करीब पौने दो लाख रूपये की अवैध शराब के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। और कबीरधाम जिले के दमगढ़ स्थित क्वारेंटाइन सेंटर में एक युवक ने आत्महत्या कर ली।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए दुर्ग, कोरबा, बस्तर और बिलासपुर जिले में भी आज से लागू हुआ पूर्ण लॉकडाउन। प्रदेश में गोधन न्याय योजना के तहत गोबर विक्रेताओं को पांच अगस्त को मिलेगा पहला भुगतान। राज्य के तीन नगर पालिक निगम और एक नगर पालिका के चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू। और आज राष्ट्रीय प्रसारण दिवस है। आज ही के दिन 1927 में मुंबई से देश का पहला रेडियो प्रसारण शुरू हुआ था। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।